माया नगरी में प्यार, शादी, रिलेशन्शिप, तलाक जैसी खबरें तो सुर्खियों में रहती हैं सबसे ज़्यादा सुर्खियों में बनी रहती हैं इन स्टार के अफेर और शादियां आला कि बहुत से स्टार ऐसे हैं जिन्हें अपनी कोई स्टार के शाधी प्यार हो गया और उसी को उन्होंने अपना जीवन साथी भी चुन लिया लेकिन कुछ हीरोज ऐसे भी हैं जिन्हें हीरोईन बीवी नहीं चाहिए थी तो चली आपको इस पैकेज में ऐसी ही जोडियों के बारे में बताते हैं पहला नाम है अनिल कपूर का अनिल कपूर के बड़े भाईया बोनी कपूर ने श्रीदेवी से दूसरी शाधी की थी लेकिन अनिल कपूर ने अपना जीवन साथी इस नगरी से नहीं चुना हाला कि वो भी वरकिंग है अनिल कपूर की पतनी सुनीता पेशे से कॉस्ट्यूम डिजाइनर हैं संजे कपूर संजे कपूर की पतनी महीप कपूर भी एक्ट्रस नहीं थी हाला कि वो अब एक्ट्रस के रूप में नजर डेब्यू करती नजर आई लेकिन पेशे से वो जूलिरी डिजाइनर है जितेंद्र कपूर जितेंद्र की पतनी शोभा हाउस वाइफ है हाला कि कॉलेज के बाद उन्होंने ब्रिटिश एयरवेस्ट में एयर होस्टेज की नोकरी की थी उस समय जितेंद्र भी इंडियन सिनेमा में अपने आपको इस्थ तूरत एक्प्रस हीममालिनी के प्यार में पड़े थे लेकिन उनके दोनों बेटे सन्नी और बॉवी ने अपना जीवन साथी किसी हीरोईन को नहीं चुना जहां सन्नी की वाइफ पूजा एक राइटर हैं वहीं बॉवी की वाइफ तानिया इंटीरियर डिजाइनर हैं सन् शाहिद कपूर जिनका नाम तो बहुत सी हीरोईन के साथ जुड़ा लेकिन जब शादी की बात आई तो शाहिद को पसंद आई बिल्कुल सिंपल और नॉन फिल्मी बैक्ग्राउंड से तालुक रखने वाली मीरा राजपूद को पार्टनर चुना हाला कि अब कुछ फोट विनोध खन्ना ने दो बार शादी की पहली पतनी गीतांजली खन्ना थी और दूसरी पतनी का नाम कविता विनोध खन्ना हैं। और Limelight में भी कुछ जादा ही एक्टिव नहीं रहीं ये तो वो स्टार्ट्स है ना जिन्होंने फिल्मी दुनिया की हसीना Life Partner की रूप में चुनी ही नहीं लेकिन कुछ स्टार्ट्स ऐसे भी हैं जिन्होंने हिरोईन को ही अपनी बीवी बनाया लेकिन जैसे ही वो पत्नी बनी उन्हें फिल्मों से दूर कर दिया जैसे कपूर खांदान की बहुएं, बबिता, नीतु कपूर, शिरिदेबी कपूर, डिम्पल कपाडिया, क्विंकल खन्ना, अमरिता सिंग, टीना अंबानी, करिश्मा कपूर ये वो ही नाम है जिन्होंने शादी और परिवार के लिए अपना करियर छोड़ा, या यूँ कहें कि छोड़ना पड़ा, क्यूंकि उनकी पिता नहीं चाहते थे कि वो फिल्मों में काम करें, हाला कि कुछ ने कुछ समय के बाद अपनी करियर पर दोबारा फोकस किया, आप कि इस जोड़ी को सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं